Hello everyone, welcome to Good Objective. So guys, आज के सेशन में geography से हम उन सभी क्वेश्चंस को करेंगे जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चाहे आप एयरफोर्स नेवी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या ssc रेलवे की, सभी के लिए आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको उन सभी क्वेश्चंस को कराने वाला हूं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी चांसेस हैं कि एग्जाम में पूछे जाएंगे, चाहे आपका एयरफोर्स एग्जाम है, नेवी का, ssc का या फिर रेलवे का। सो सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे, जितना डीप हम जा सकते हैं, जितने पॉइंट्स को हम कवर कर सकते हैं उतने पॉइंट्स को कवर करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, बोला है the study of heavenly bodies is known as. Heavenly bodies को हिंदी में बोलेंगे आकाशीय पिंड। तो आकाशीय पिंड का जो स्टडी है, जो इनके बारे में हम पढ़ते हैं, उसको क्या बोला जाता है? तो उसको बोला जाता है एस्ट्रोनॉमी। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। हिंदी में बोलेंगे खगोल विज्ञान। हेवनली बॉडीज यानी आपका सन हो गया, मून है, stars, planets, comets, gas, galaxies. जब हम इनके बारे में स्टडी करते हैं, इनके बारे में अध्ययन करते हैं, तो उसको बोलते हैं एस्ट्रोनॉमी, खगोल विज्ञान। अगर बात की जाए एस्ट्रोलॉजी की, तो इसका मतलब है ज्योतिष, ज्योतिष शास्त्र। एस्ट्रोनॉटिक्स जैसा कि लिखा है अंतरिक्ष यात्री, यानी अब ये आप सिर्फ अर्थ के एटमॉस्फेयर में नहीं काम करोगे, अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर आप ट्रेवल कर रहे हो, उसका थ्योरी पढ़ रहे हो, आउटर स्पेस की बात हो रही है। सेम आपका एस्ट्रोफिजिक्स, खगोल भौतिकी। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर टू पर। आपसे पूछा है which of the following is the brightest planet. तो सोलार सिस्टम से ये क्वेश्चन है, और सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह कौन सा है? तो चमकीला ग्रह है वीनस। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। हिंदी में बोलेंगे शुक्र ग्रह। और ये चमकीला होने के साथ साथ सबसे ज़्यादा गर्म है, यानी हॉटेस्ट प्लेनेट। तो ऐसे भी पूछ सकता है which of the following is the hottest planet, तो आंसर होगा वीनस। और अगर आपसे पूछे कि which of the following is known as morning star, तो वहां भी आंसर होगा वीनस, क्योंकि वीनस को ब्राइटेस्ट प्लेनेट बोला जाता है, हॉटेस्ट प्लेनेट बोला जाता है और मॉर्निंग स्टार भी बोला जाता है। सो तीनों का आंसर क्या हो जाएगा? वीनस हो जाएगा। ये तीन पॉइंट्स थे आपके वीनस से जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पर। पूछा है the period of one revolution of sun around the centre of galaxy is called. Centre of galaxy यानी आकाश गंगा का केंद्र। तो जो आकाश गंगा का केंद्र है उसके चारों ओर सूर्य की एक क्रांति की अवधि को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं हम कॉस्मिक ईयर, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा, लौकिक वर्ष। तो आपका जो सन है ये रिवॉल्व करता है किसके अराउंड? सेंटर ऑफ गैलेक्सी के अराउंड। तो ये जो एक रिवॉल्यूशन होगा, ये जो एक चक्र होगा, एक क्रांति होगी, ये कितने समय में होती है? तो भाई अगर बात की जाए नंबर्स की, तो ये आपकी होती है दो सौ पच्चीस से लेकर दो सौ पच्चीस से लेकर ढाई सौ मिलियन साल की।
225 टू 250 मिलियन ईयर्स का ये टाइम पीरियड होता है और इस टाइम पीरियड को बोला जाता है कॉस्मिक ईयर या फिर कहेंगे लौकिक वर्ष। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर फोर पर। यहाँ पर आपसे बोला है the Saturn rings were discovered by. Saturn आपका जो प्लेनेट है उसमें आप देखते होंगे भाई उसके चारों तरफ क्या है, उसके अराउंड रिंग्स हैं, छल्ले। तो आपसे पूछा है शनि के छल्लों का किसके द्वारा खोजा गया था? तो किसके द्वारा खोजा गया था? ये खोजने वाले थे गैलीलियो। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। हुआ क्या था? तो भाई 1610 के अंदर, 1610 के टाइम पर ये क्या कर रहे थे, ये टेलीस्कोप से स्पेस में देख रहे थे और जब आप ये देख रहे थे तो आपने क्या किया, स्पॉट किया फर्स्ट टाइम के भाई सैटर्न के क्या है, रिंग्स हैं, छल्ले। तो ये जो शनि के छल्ले हैं इनको सबसे पहले 1610 में गैलीलियो ने स्पॉट किया था जब ये अपने टेलीस्कोप से स्पेस में देख रहे थे फर्स्ट टाइम। डेट आप याद कर सकते हैं, ईयर आप याद कर सकते हैं भाई 1610। और किसके द्वारा? तो गैलीलियो के द्वारा। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर फाइव पर। यहां पर बोला है the shape of our Milky Way galaxy is. तो हमारा जो दूधिया आकाशगंगा है उसका आकार क्या है, उसकी शेप क्या है? तो इसकी शेप है स्पाइरल या फिर हिंदी में बोलेंगे सर्पिल। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। सिंपल सा एक फैक्ट है, इससे रिलेटेड ज़्यादा और कुछ नहीं है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। यहाँ पर बोला है on the twenty first June the daylight is seen at the north pole four, यानी 21 जून को उत्तरी ध्रुव पर दिन का प्रकाश देखा जाता है। तो कितने समय के लिए देखा जाता है, ये क्वेश्चन है असल में। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा twenty four hour. Option number D आपका करेक्ट होगा। तो होता क्या है कि भाई 21 जून को आपका जो उत्तरी ध्रुव है, जो नॉर्थ पोल है, वहां पर डे लाइट देखी जाती है, यानी दिन का प्रकाश देखा जाता है 24 घंटे के लिए। और ऐसा क्यों? तो 21 जून को आपका होता है क्या, समर सोलिस्टिस। ये आप नोट कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये आपका ट्रेंड में है, ये आपका ट्रेंड में है भाई, एग्जामिनर को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है फिलहाल में। तो यहाँ पर क्या है भाई, 21 जून को क्या होता है, समर सोलिस्टिस, जिसको हिंदी में बोलते हैं ग्रीष्म संक्रांति। तो यहाँ पर क्या होता है कि भाई आपका जो अर्थ है, आपका जो अर्थ है ये एकदम सीधा नहीं है, स्ट्रेट नहीं है, ये थोड़ा सा टिल्टेड है, यानी थोड़ा सा टेढ़ा है। तो आपका जो नॉर्थ पोल है वो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आपका ऊपर है यहाँ पर, नहीं, ये थोड़ा सा टेढ़ा है इस तरीके से। तो यहाँ पर साउथ है तो यहाँ पर क्या है, नॉर्थ। तो ये थोड़ा सा टेढ़ा है, थोड़ा सा झुका हुआ है। तो एक टाइम ऐसा आता है कि ये सन की तरफ बिल्कुल इस तरीके से झुक जाता है मैक्सिमम। अभी क्या ये झुका हुआ है, लेकिन एक टाइम पर ये इतना झुक जाता है कि उससे ज़्यादा नहीं झुक सकता। मैक्सिमम जब ये झुक जाता है, टिल्ट हो जाता है सन की तरफ, तो उस समय पर क्या होता है, अर्थ का जो पोल है, जैसे नॉर्थ पोल है, तो ये क्या करता है, यहाँ पर पूरे दिन के लिए चौबीसों घंटे के लिए प्रकाश मिलता रहता है, दिन का प्रकाश, डे लाइट।
इसको हम बोलते हैं समर सोलिस्टिस। और ये कहाँ पर होता है? तो ये होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर। अगर ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर हो रहा है तो इसको बोलेंगे समर सोलिस्टिस। अगर ये साउदर्न हेमिस्फीयर पर हो रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको बोल देंगे फिर विंटर सोलिस्टिस। इसको फिर क्या बोलेंगे? विंटर सोलिस्टिस। तो समर सोलिस्टिस आपका 21 जून को होता है और अगर बात की जाए विंटर सोलिस्टिस की तो ये आपका 21 या फिर 22 दिसंबर को होता है। तो डेट आप याद कर लेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 21 जून को होगा समर सोलिस्टिस यानी ग्रीष्म संक्रांति और 21 या 22 दिसंबर को होता है विंटर सोलिस्टिस यानी शीतकालीन संक्रांति। समर सोलिस्टिस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है और विंटर सोलिस्टिस साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है। याद रखिए भाई, साल में दो बार ये घटनाएं घटती हैं। क्लियर? चलिए जी, इसके बाद हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। क्या बोल रहा है क्वेश्चन आपसे? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 पूछा है which of the following phenomena gives an evidence of spherical shape of the earth. निम्नलिखित में से कौन सी घटना पृथ्वी के गोलाकार आकार के लिए एक सबूत देती है? तो यहां पर आपका आंसर होगा भाई option number B, lunar eclipse, चंद्र ग्रहण। चंद्र ग्रहण लूनर एक्लिप्स आपका हो जाएगा। तो ये क्या, ये एक ऐसा फिनोमिना, ये एक ऐसी घटना है जो पृथ्वी के गोलाकार होने का सबूत देती है। तो ये जस्ट एक फैक्ट है, इसको आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 8 पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहा है सोलर एक्लिप्स ऑकर्स व्हेन, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो सूर्य ग्रहण कब होता है आपको पता होनी चाहिए भाई। सूर्य ग्रहण होता है जब आपका मून सन और अर्थ के बीच आ जाए, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। यानी मान लीजिए इधर आपका सन है, इधर आपका ये अर्थ है, तो अगर सन और अर्थ के बीच में मून आ जाए तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे सूर्य ग्रहण, इसको बोलेंगे हम सूर्य ग्रहण। और अगर बात की जाए चंद्र ग्रहण की यानी लूनर एक्लिप्स की, तो वो कब होता है? लूनर एक्लिप्स आपको होता है सन अपनी जगह पर है, ठीक है जी। अब बीच में अर्थ आ गया, एक तरफ सन है दूसरी तरफ मून है, बीच में कौन आ गया? अर्थ आ गया, तो इसको हम बोलते हैं लूनर एक्लिप्स। और अगर मून बीच में आ जाए तो इसको हम बोलते हैं सोलर एक्लिप्स, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। तो याद रखिएगा भाई, ये कंडीशन आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 9 पर। बोला है the position of the earth in its orbit when it is at its greater distance from the sun causing summer in the northern hemisphere is. पृथ्वी की अपनी कक्षा में स्थिति जब यह उत्तरी गोलार्ध में गर्मी पैदा करने वाले सूर्य से अपनी सबसे बड़ी दूरी पर है। तो भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर याद कीजिएगा कि अगर ये सबसे दूर है, फारदेस्ट पॉइंट पर है, तो उस पोजीशन को बोलते हैं हम एपीलियन।
क्लियर? क्या बोलते हैं? एपेलियन बोलते हैं। और अगर ये नज़दीक है, सबसे ज़्यादा नियरेस्ट पॉइंट पर है, तो उस पोजीशन को हम क्या बोलते हैं? पेरिहेलियन बोलते हैं। क्लियर? तो अगर फारदेस्ट पॉइंट पर है, दूर है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा दूर हो सकता है, सबसे दूर, तो उसको बोलेंगे पोजीशन को एपीलियन। और अगर ये सबसे ज़्यादा नज़दीक है जितना हो सकती है, तो उसको बोलेंगे पेरिहेलियन। तो मुझसे क्या पूछा, जब यह उत्तरी गोलार्ध में गर्मी पैदा करने वाले सूर्य से अपनी सबसे बड़ी दूरी पर है, तो सबसे बड़ी दूरी यानी एपीलियन। अगर पूछता सबसे कम दूरी पर, तो आंसर क्या होता? पेरिहेलियन होता। क्लियर? नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 10 पर। पूछा है it is six month day and in northern hemisphere and six month long night in southern polar region because, यानी उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र में छः महीने लंबा दिन और दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र में छः महीने लंबी रात होती है, क्यों? इसका रीज़न क्या है? तो रीज़न आपका सेम वही जैसा मैंने बताया कि भाई अर्थ आपकी क्या है, स्ट्रेट नहीं है, अर्थ आपकी थोड़ी सी झुकी हुई है टुवर्ड्स इट्स ऑर्बिटल प्लेन। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। यही कारण है कि जो आपके पोल हैं, चाहे वो नॉर्दर्न पोल हो या फिर साउदर्न पोल हो, वहां पर क्या होता है, छः दिन का लंबा दिन होता है और सॉरी छः महीने का दिन होता है और छः महीने क्या होता है, रात होती है। यही रीज़न है। सेम चीज़ आप देखें अंटार्कटिका में, तो वहाँ पर भी ऐसा ही कॉन्सेप्ट है, छः महीने का दिन होता है, छः महीने की रात होती है। इसीलिए वहाँ पर क्या है, जनसंख्या नहीं रहती। वहाँ पर कुछ साइंटिस्ट वगैरह सिर्फ रहते हैं, शोध करता रहते हैं, जो साइंस में अपना जो है एक्सपेरिमेंट वगैरह करते हैं, अदरवाइज वहाँ पर पॉपुलेशन वगैरह कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 11 पर। बोला है when a ship crosses date line from west to east, जब एक जहाज डेट लाइन को पश्चिम से पूर्व की ओर पार करता है तब क्या होगा? तो ध्यान दीजिएगा, अगर आप वेस्ट टू ईस्ट जा रहे हो, क्लियर, अगर आप वेस्ट टू ईस्ट जा रहे हो तो आप एक दिन पीछे चले जाओगे, यानी इट लॉसेस अ डे या वन डे। क्लियर, एक दिन आप पीछे चले जाओगे, 24 घंटे आप पीछे चले जाओगे, बोलने का मतलब ये है 24 घंटे पीछे। लेकिन अगर आप जा रहे हो ईस्ट टू वेस्ट, अगर आप जा रहे हो ईस्ट टू वेस्ट, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि आप एक दिन आगे चले जाओगे, एक दिन आगे चले जाओगे, यानी आप क्या कर लोगे, गेन कर लोगे वन डे, 24 घंटे आगे आप चले जाओगे। तो ध्यान दीजिएगा भाई, जब आप वेस्ट से ईस्ट जाओगे तो एक दिन खो दोगे, 24 घंटे पीछे चले जाओगे, और अगर ईस्ट टू वेस्ट जा रहे हो तो एक दिन बढ़ जाएगा, 24 घंटे आगे पहुंच जाओगे आप। क्लियर? यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर क्या होगा, आप वेस्ट टू ईस्ट जा रहे हो, यानी आप एक दिन खो दोगे, आप 24 घंटे क्या है पीछे आ जाओगे। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 12 पर। पूछा है when it is nine o'clock in London it will be same time in, जब लंदन में 9 बजे हों उसी समय और कहाँ पर ये समय हो रहा होगा, कहाँ पर 9 बजे होंगे? तो यहाँ पर आपका आंसर होगा घाना। यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? घाना हो जाएगा, क्योंकि लंदन, यूके और घाना इनमें कोई भी टाइम डिफरेंस नहीं है। लंदन, यूके और घाना इनमें कोई भी टाइम डिफरेंस नहीं है। तो अगर लंदन में 9 बजे हैं, नाइन ओ क्लॉक हो रहा है, तो घाना में भी क्या हो रहा होगा? नाइन ओ क्लॉक। नेक्स्ट आइएगा क्वेश्चन नंबर 13 पर। बोला है the cold and dense air blowing down the mountain slope during the night is known as. रात के समय पहाड़ के ढलान पर बहने वाली ठंडी और घनी हवा को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको नाम दिया जाता है कैटाबैटिक विंड। कैटाबैटिक विंड इसको नाम दिया जाता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। हिंदी में बोलेंगे अवरोही पवन। तो रात को होता क्या, ये जो आपके हाईलैंड्स हैं, ये जो आपके हाईलैंड्स हैं, माउंटेन्स वगैरह हैं, ये हीट को रेडिएट करते हैं। और जब हीट को रेडिएट करते हैं तो क्या होते हैं, ये ठंडे हो जाते हैं। ठंडे हो गए तो हवाएं भी ठंडी होंगी। अब होता क्या है कि ये जो हवाएं हैं ये नीचे की तरफ बहने लगती हैं। हवाएं आपकी नीचे की तरफ बहने लगती हैं बिकॉज ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण के कारण। इसीलिए ये जो आपकी कैटाबैटिक विंड है इनको डाउन स्लोप विंड भी कहा जाता है, क्योंकि ये नीचे की तरफ फिसलती हैं, स्लोप डाउन करती हैं, तो डाउन स्लोप विंड। और दूसरा नाम इनका क्या है, ग्रेविटी विंड, क्योंकि ग्रेविटी की वजह से ये नीचे की तरफ आती हैं, नीचे की तरफ मूव करती हैं। सो ध्यान दीजिएगा भाई, कैटाबैटिक विंड होती हैं जो रात के समय पहाड़ के ढलान पर बहती हैं, ठंडी और घनी हवा, तो उनको बोलते हैं कैटाबैटिक विंड या फिर डाउन स्लोप विंड या फिर कहेंगे ग्रेविटी विंड। हिंदी में हो जाएगा अवरोही पवन। नेक्स्ट आइएगा क्वेश्चन नंबर 14 पर। बोला है the chemically inactive gas present in the atmosphere is. वातावरण में मौजूद रासायनिक रूप से निष्क्रिय गैस है, तो कौन सी गैस है? ये आपकी आर्गन है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। फैक्ट है, सिंपल आप याद करेंगे। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 15 पर। पूछा है sudden fall in the barometric reading indicates. Barometer के पठन में अचानक गिरावट क्या इंगित करती है? तो बैरोमीटर का हम यूज कहां पर करते हैं? देखिए बैरोमीटर का हम यूज करते हैं प्रेशर को मापने में, मेजर करने में, यानी दाब को मापने में। प्रेशर को मापेंगे और अगर बैरोमीटर में अचानक से गिरावट आ जाए तो इसका मतलब क्या है कि दाब जो है वो कम हो गया, डिक्रीज हो गया। और आपने एक चीज़ सुनी होगी कि तूफान से, तूफान के आने से पहले खामोशी होती है, तो ये वही खामोशी है। क्लियर? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा भाई? स्टॉर्म होगा, ऑप्शन नंबर बी तूफान। कि भाई तूफान के आने से पहले क्या होता है, अचानक से आपका जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, जो दाब है, वो घट जाता है, बिल्कुल अचानक से डिक्रीज हो जाता है। तो यही मुझसे पूछा कि अगर बैरोमेट्रिक रीडिंग में एक सडन फॉल आ जाए, अचानक से गिरावट आ जाए, तो इसका मतलब क्या है कि तूफान आने वाला है, स्टॉर्म आने वाला है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हुआ।
नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 16 पर। पूछा है which of the following is produced by the rapid ascent of moist air. निम्नलिखित में से कौन नम हवा की तेजी से चढ़ाई द्वारा निर्मित होता है? तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर सी हेल, जिसका मतलब होता है ओला। यहाँ पर क्या होगा? ओला। तो ओला कैसे बनता है, कैसे प्रोड्यूस होता है? तो ये प्रोड्यूस होता है हवा की तेजी से चढ़ाई से। होता क्या है, आपकी जो हवाएं हैं वो तेज़ी से ऊपर की तरफ जाती हैं, आपका जो मॉइस्चर वगैरह वो ऊपर जाता है, जो वाटर वेपर्स हैं वो ऊपर जाते हैं, और वो क्या बन जाते हैं, वो बन जाता है ओला, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हेल। तो आपने काफ़ी बार देखा होगा भाई ओले पड़ते हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 17 पर। पूछा है the instrument use for recording earthquake waves is. भूकंप तरंगों को रिकॉर्ड करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण है। तो अर्थक्वेक की जो वेव्स होती हैं, जो तरंगे होती हैं, उनको हम किस में रिकॉर्ड करते हैं? तो इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है सिस्मोग्राफ। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। काफ़ी बच्चों को ये चीज़ें पता होंगी, जिन्हें नहीं पता वो अब सीखेंगे। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 18 पर। बोला है molten rock below the surface of earth is called. पृथ्वी की सतह के नीचे पिघली हुई चट्टान को कहा जाता है, तो उसको बोला जाता है मैग्मा। आपने सुना होगा कि भाई यहाँ पर क्या है, आपके एक तो सरफेस है जिस पर आप बैठे हैं, जिस पर आपका घर टिका हुआ है, ज़मीन है, उसके नीचे क्या है, उसके नीचे है मैग्मा। क्लियर। अब अगर ये मैग्मा अंडरग्राउंड है, नीचे है, तो इसको हम मैग्मा बोलेंगे। लेकिन अगर ये निकलकर अर्थ सरफेस को फाड़ कर चीर कर बाहर आ जाता है तो इसी को फिर हम क्या बोलते हैं, लावा। तो जो आपने सुना हो कि भाई जब भी वोल्केनिज्म होता है, वोल्केनो फटता है, ज्वालामुखी फटता है, तो लावा निकलता है। तो अगर ये चीज़ बाहर आ जाए अर्थ सरफेस से तो इसको लावा बोलेंगे। अगर ये अर्थ सरफेस के अंदर है, अंडरग्राउंड है, तो इसको क्या बोलेंगे, मैग्मा बोलेंगे। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 19 पर। पूछा है which European country has over 200 volcanoes, many of them still active. यानी किस यूरोपीय देश में 200 से अधिक ज्वालामुखी हैं, उनमें से कई अभी भी सक्रिय हैं, यानी एक्टिव हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा भाई आइसलैंड। यहाँ पर इसका नाम आइसलैंड है ये, लेकिन बिल्कुल भी ठंडा नहीं है। यहाँ पर क्या है, 200 वोल्केनो है, लगभग 200 वोल्केनो हैं, ज्वालामुखी हैं, और इनमें से काफ़ी सारे एक्टिव हैं, किसी भी समय फट सकते हैं और फटे हुए हैं। ठीक है जी, थोड़ा थोड़ा कर कर वो बह रहे हैं, लावा निकल रहा है। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 20 पर। बोला है कॉमेट्स रिवॉल्व अराउंड, धूमकेतु किसके ओर घूमता है, किसके चारों ओर घूमता है या किसके आसपास घूमता है? तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, सन। यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सन, सूर्य के चारों ओर। जैसे प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं उसी तरीके से कौन रिवॉल्व करेगा, कॉमेट्स रिवॉल्व करेंगे, धूमकेतु रिवॉल्व करेगा।
नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 21 पर, बोला है which two planets of the solar system have no satellites. सौर मंडल के कौन से दो ग्रहों में उपग्रह नहीं है? नो सैटेलाइट मतलब कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा भाई Mercury and Venus, option number A. Budh और शुक्र ये दो ऐसे ग्रह हैं सोलार सिस्टम के, सौर मंडल के, जिनके पास कोई भी प्राकृतिक नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। जैसे अगर बात की जाए हमारे अर्थ की तो यहाँ पर क्या है, मून, लेकिन ऐसा इनके पास कोई भी नेचुरल सैटेलाइट प्रेजेंट नहीं है मरकरी और वीनस के पास। नेक्स्ट आएंगे नंबर 22, बोल रहा है on which of the following planets of the solar system does the sun rise in the west and set in the east. तो कौन सा सौरमंडल में निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा ग्रह है जिस पर पश्चिम में सूर्य उदय होता है और पूर्व में अस्त होता है? जनरली क्या है भाई, ईस्ट से निकलता है और वेस्ट में छिप जाता है, लेकिन एक ऐसा प्लेनेट है सोलर सिस्टम के अंदर जिसमें सन वेस्ट से निकलता है और ईस्ट में छिपता है, यानी अपोजिट, तो वो प्लेनेट है आपका Venus. Option number A correct होगा, शुक्र। और इसका रीज़न क्या है? तो रीज़न बहुत ही सिंपल है, इसका रोटेशन, जो ये अपनी एक्सिस पर रोटेशन करता है वो अपोजिट डायरेक्शन में करता है बाकी जो सभी प्लैनेट्स हैं उनकी रिस्पेक्ट में। क्लियर? तो यहाँ पर इसीलिए ये अपोजिट में है कि भाई यहाँ पर क्या है, जो आपका सूरज है वो वेस्ट से उगता है, राइज करता है और कहाँ छिपता है, ईस्ट में जाकर छिप जाता है। वीनस आपका आंसर होगा। नेक्स्ट आएंगे नंबर 23, पूछा है which planet looks reddish in the night sky. कौन सा ग्रह रात के आकाश में लाल दिखता है? तो यहाँ पर आंसर होगा भाई ऑप्शन नंबर बी, मार्स। और ऐसा क्यों है, इसके पीछे रीज़न क्या है? तो रीज़न सिंपल है आपका कि जो इसका मार्शियन सरफेस है, मार्शियन सरफेस यानी इसका जो सतह है, जो सरफेस है उस पर फेरिक ऑक्साइड पाई जाती है, यानी रस्टेड आयरन पाया जाता है, और उसी की वजह से ये कैसा दिखता है, ये रेडिश दिखता है। अगर बात की जाए रात के आकाश में ये लाल दिखता है। तो आंसर क्या होगा, मार्स। नेक्स्ट आइए, parsec is the unit of measurement of. Parsec किसको मापने की इकाई है? तो पार्सेक से आप क्या मापते हैं भाई, पार्सेक आपका मापा जाता है एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस, यानी खगोलीय दूरी। खगोलीय दूरी को मापने के लिए आप कौन सी यूनिट का यूजमेंट करते हैं, आप यूज करते हैं पार्सेक का। नेक्स्ट आइए, summer solstice in the southern hemisphere occurs on. तो मैंने आपको ये स्टार्टिंग में ही बताया कि भाई एक नॉर्दर्न में होता है और एक साउदर्न में होता है। तो मैंने बताया था कि भाई नॉर्दर्न में कब होता है, आपका 21 जून को होता है। अगर बात की जाए साउदर्न हेमिस्फीयर की तो वो या तो 21 दिसंबर को होगा या 22 को। तो यहाँ पर ऑप्शन मुझे मिल रहा है 22 दिसंबर का, ये हो जाएगा मेरा आंसर ऑप्शन नंबर ए, 22 दिसंबर।
नेक्स्ट आएंगे नंबर 26, बोला है which type of forest belt supplies most of the world's requirement of newsprint. अखबारी कागज की दुनिया में आवश्यकता की सबसे अधिक आपूर्ति किस वन बेल्ट से होती है? यानी जो आपका अखबारी कागज है, जो आपका न्यूज़पेपर होता है, वो जो आपका कागज़ है न्यूज़पेपर वाला, उसके लिए जो आपकी वर्ल्ड की रिक्वायरमेंट है उसको सबसे ज़्यादा सप्लाई कौन से फॉरेस्ट से मिलती है? तो वो फॉरेस्ट आपका coniferous forest, option number A correct होगा। क्योंकि जो अखबार में कागज़ यूज़ होता है वो किससे मिलता है भाई? टिम्बर से। और टिम्बर आपका कहाँ होगा? कोनीफेरस फॉरेस्ट में होगा, यानी शंकुधारी वन से मिलेगा टिम्बर। सो यहाँ पर आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आएंगे नंबर 27, बोला है the climate best suited for horticulture is. बागवानी के लिए सबसे उपयुक्त जलवायु है। तो हॉर्टिकल्चर के लिए सबसे ज़्यादा भाई कौन सा सूटेबल है, कौन सा सूटेड है? तो ये आपका मेडिटेरेनियन, यानी आपका भूमध्य सागरीय जलवायु, Mediterranean climate, option number B होगा। सिंपल आपका फैक्ट है, इसको याद कर लेंगे। नेक्स्ट आएंगे नंबर 28, बोला है which of the following countries is the largest producer of sugar in the world. तो यहाँ पर ये जो आपके प्रोड्यूसर हैं, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हो गया, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हो गया, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लिए जाते हैं। सो ध्यान देंगे भाई, मुझसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है, प्रोड्यूसर है? तो यहाँ पर मेरा आंसर होगा भाई ब्राज़ील, सबसे बड़ा उत्पादक है, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है ये वर्ल्ड के अंदर, ब्राज़ील, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट आइए, the leading mica producer in the world is. विश्व में अग्रणी अभ्रक का उत्पादक कौन है? बताइए, सबसे ज़्यादा अभ्रक कहाँ पर होता है? तो भाई यहाँ पर जो इसका सबसे बड़ा उत्पादक है वो है हमारा इंडिया, वो है हमारा India, option number D correct होगा भाई, भारत। क्लियर। नेक्स्ट आइए नंबर 30, पूछा है Venice in Italy and Vienna in Austria are famous for. यानी इटली में वेनिस और ऑस्ट्रिया में वियना किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है अपनी ग्लास इंडस्ट्री के लिए, कांच उद्योग के लिए। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, फैक्ट है आपका, इसको याद कर लेंगे, काफ़ी बार एग्जाम में आ जाता है। नेक्स्ट आइए नंबर 31, पूछा है world's leading producer of fertilizers is. उर्वरकों का विश्व में अग्रणी उत्पादक है। तो फर्टिलाइजर्स को सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कौन करता है, सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कौन है? तो यहाँ पर आपका आंसर होगा भाई Russia, option number D correct होगा, रूस, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। रशिया है आपका वर्ल्ड का लीडिंग प्रोड्यूसर फर्टिलाइजर के अंदर, leading producer of fertiliser.
द नेक्स्ट है the largest exporter of cotton textile in the world is. दुनिया में सूती कपड़े का सबसे बड़ा निर्यातक देश है, तो ये है आपका USA, United States of America, USA. Next आइए नंबर 33, बोला है which of the following region experiences three cropping season for rice in India. यानी निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत में चावल के लिए तीन फसल सीजन का अनुभव करता है, और इसको और क्या बोला जाता है, इसको बोला जाएगा rice bowl of India. Rice bowl of India. तो ये कौन सा क्षेत्र है भारत का? ये है आपका कृष्णा गोदावरी डेल्टा। कृष्णा गोदावरी डेल्टा, इस क्षेत्र में क्या है, भारत में जो चावल है उसकी ये साल में तीन फसल ले लेते हैं और इसीलिए इसको बोला जाता है राइस बाउल ऑफ इंडिया, यानी भारत का चावल का कटोरा, भारत का चावल का कटोरा। तो कहाँ पर है भाई? कृष्ण गोदावरी डेल्टा। इसके बाद आइए नेक्स्ट नंबर 34, पूछा है आपसे Murrah is a breed of. Murrah किसकी नस्ल है? तो मुर्रा आपकी बफेलो की नस्ल है, भैंस की नस्ल है। ये आपने देखा होगा भाई, अगर आपने पिछली बार एग्जाम दिया था तो वहां पर ये क्वेश्चन आया था एयरफोर्स के अंदर, मुर्रा किसकी ब्रीड है। नंबर 35 आपसे पूछ रहा है Indian standard meridian passes through the states of UP MP. भारतीय मानक देशांतर रेखा ये कहाँ से होकर गुजरती है? तो भाई दो स्टेट आपको दे दिया, यूपी और एमपी, यानी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से होती है। इसके अलावा और कहाँ से गुजरती है? तो ये आपकी गुजरती है भाई यूपी से, एमपी से, इसके बाद छत्तीसगढ़ हो गया, छत्तीसगढ़ के बाद उड़ीसा हो गया और आंध्र प्रदेश। तो ऑप्शन अगर आप देखें तो यहाँ पर टिक करेंगे ऑप्शन नंबर डी। मैंने कहाँ से बताया भाई, एक तो यूपी सबसे पहले, फिर आपका एमपी हो गया, फिर आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़। यूपी एमपी के बाद क्या हो जाएगा भाई, आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़, और फिर आपको उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश। तो ये पांच स्टेट आप याद कर लीजिए, ऑप्शन में आपको कुछ भी दे सकता है। क्लियर। नेक्स्ट हम आएंगे क्वेश्चन नंबर 36 पर। पूछा है the states of India having common border with Myanmar are. Bharat के राज्य जो म्यांमार के साथ सामान्य सीमा रखते हैं तो कौन कौन से हैं? तो वहां पर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भाई म्यांमार से एक तो मिजोरम हो गया, मणिपुर हो गया, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। ये चार स्टेट हैं आपके जो बॉर्डर शेयर करते हैं, कॉमन बॉर्डर है इनका किसके साथ? म्यांमार के साथ। मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट आएंगे नंबर 37 पर।
बोला है which foreign country is closest to Andaman islands, कौन सा विदेशी देश अंडमान द्वीप समूह के सबसे नज़दीक है? तो भाई फॉरेन कंट्री पूछा है, विदेशी देश, अंडमान के करीब कौन है? तो अंडमान के करीब हो जाएगा भाई म्यांमार। अंडमान आइलैंड की, अंडमान द्वीप समूह की अगर बात की जाए तो इसके सबसे नज़दीक कौन है? म्यांमार है, और ये क्या है, एक विदेशी देश है। नेक्स्ट आएंगे, बोला है India lies in hemisphere, Bharat किस गोलार्ध में स्थित है? तो अगर आप अपना वर्ल्ड मैप उठाकर देखें तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि हमारा जो इंडिया है, हमारा India northern and eastern hemisphere में है, यानी ऊपर की तरफ उत्तरी और पूर्वी दिशा में है। क्लियर। इसके बाद आइए नेक्स्ट नंबर 39, बोला है which one of the following states does not form border with Bangladesh, यानी निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा नहीं बनाता है? सीमा नहीं बनाता, ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। तो ऐसा कौन सा स्टेट है? तो यहाँ पर ऐसा एक ही स्टेट लिखा हुआ है, Manipur. Option number C correct होगा। तो मणिपुर राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा नहीं बनाता है। इसके बाद Bhutan is surrounded by which of the following Indian states, Bhutan निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से घिरा हुआ है? तो किस भारतीय राज्य से घिरा हुआ है? तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भाई आसाम है, अरुणाचल प्रदेश है, पश्चिम बंगाल है और सिक्किम। आसाम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल हो गया आपका, और कौन है? सिक्किम। तो भूटान इन राज्यों से, इन भारतीय राज्यों से घिरा हुआ है। नेक्स्ट आएंगे क्वेश्चन नंबर 41 पर, बोला है among the union territories which has the highest literacy rate, यानी किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता दर सबसे अधिक है, लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पर आंसर होगा भाई ऑप्शन नंबर ए लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की अगर बात की जाए तो यहाँ पर लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है, साक्षरता दर सबसे अधिक है। लक्षद्वीप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप देखेंगे भाई आगे लक्षद्वीप देखिएगा। एक और क्वेश्चन है कि भाई Lakshadweep is a group of how many islands, Lakshadweep जो है वो कितने द्वीपों का समूह है? तो इसमें कुल मिलाकर 36 द्वीप हैं, 36 द्वीप हैं। और अगर बात की जाए एरिया की तो कितना, 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है। लक्षद्वीप की हम बात कर रहे हैं तो इसमें टोटल 36 आइलैंड हैं और टोटल एरिया की अगर बात की जाए तो कितना कवर करता है, 32 स्क्वायर किलोमीटर का।
नेक्स्ट पूछा है the smallest union territory is, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश। तो सबसे छोटा कौन है? सबसे छोटा भी है आपका Lakshadweep, option number C correct होगा। और जैसा कि मैंने एरिया आपको बताया भाई कितना है, बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। तो सबसे छोटा जो यूनियन टेरिटरी है वो कौन सा? लक्षद्वीप। इसके बाद आइए नंबर 44, बोला है the highest peak in South India is, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। दक्षिण भारत यानी जो नीचे वाला पार्ट है वहां पर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये आपकी Anamudi, option number C correct होगा। और ये कहां पर है? तो ये है केरला में, ये केरला में स्थित है। सबसे ऊंची चोटी है ये साउथ इंडिया की, दक्षिण भारत की। नेक्स्ट आइए नंबर 45, बोला है which one of the following is the junction point of Eastern Ghats and Western Ghats. निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का जंक्शन बिंदु है? जंक्शन यानी जहां पर दो चीजें आकर मिलती हैं। जैसे ये इधर से आपका क्या है, ये इधर से आपका वेस्टर्न घाट है और यहाँ से क्या है आपका ईस्टर्न घाट। तो ये जिस पॉइंट पर मिले इसको बोलेंगे क्या? जंक्शन पॉइंट। तो पूछा है कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वी घाट और पश्चिम घाट का जंक्शन पॉइंट है, मतलब कौन सा ऐसा पॉइंट है जहां पर ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट आकर मिलते हैं। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? Nilgiri hills. Option number C correct होगा, नीलगिरी हिल्स। यहां पर आकर ये दोनों मिल जाते हैं। नंबर 46 आपसे पूछा है द हिमालयन रिवर्स आर, हिमालय जो रिवर्स हैं, जो नदियां हैं वो क्या हैं? तो ये आपकी हैं स्नोफेड। इसका मतलब क्या है भाई? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इसका मतलब क्या है कि ये जो हिमालय की नदियां हैं, हिमालयी नदी हैं, इनको जो पानी मिलता है ये कहाँ से मिलता है? तो ये जब ग्लेशियर्स पिघलते हैं, जब आइस मेल्ट होती है वहाँ से। तो इसलिए ये कहाँ से अब आ जाएगा भाई? स्नो फेड हो जाएगा। क्लियर? जैसे जैसे स्नो जो है, आइस जो है वो पिघलेगी, उसी तरीके से इनको पानी मिलेगा। ग्लेशियर जैसे पिघलेंगे तो पानी मिलेगा। देन नेक्स्ट है आपका by which name does the Brahmaputra enter into India. Brahmaputra Bharat में किस नाम से प्रवेश करती है? तो ये भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश से। कहाँ से प्रवेश करती है भाई? अरुणाचल प्रदेश में ये प्रवेश करती है सबसे पहले। और किस नाम से करती है? तो वहां पर इसका नाम है भाई Dihang. Option number C correct होगा। तो भाई ब्रह्मपुत्र भारत में कहाँ से एंटर करती है? अरुणाचल प्रदेश से एंटर करती है। और नाम क्या रहता है उस समय इसका? दिहांग रहता है, नाम रहता है दिहांग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है the Tibetan river Tsangpo enters India through the state of. तो सांगपो भी इसी का नाम है, सांगपो भी किसका नाम है? ब्रह्मपुत्र का नाम है। और जैसा मैंने पिछली बार बताया, पिछले क्वेश्चन में बताया कि भाई ये कहाँ से एंटर करती है भारत में? अरुणाचल प्रदेश से एंटर करती है। So option number A correct होगा।
नेक्स्ट आएंगे नंबर 49, बोला है the river basin which is called Ruhr of India, यानी नदी नदी बेसिन जिसे भारत का रूहर कहा जाता है, तो ये कौन से होगा भाई? ये हो जाएगा आपका दामोदर, दामोदर रिवर बेसिन, इसी को बोला जाता है भारत का Ruhr. Clear, option number A आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आएंगे नंबर 50, बोला है which of the following is the longest river in India. तो भाई ये आप सभी जानते होंगे, इसका आंसर आप मुझे देने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। सो ये थे आपके क्वेश्चन geography से, geography से ही हमारे क्वेश्चन थे जो मैंने कवर किए हैं। और अगर बात की जाए भाई एग्जाम की, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप सिर्फ इन्हें कर लेते हैं तब भी आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे। बिलीव मी, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे एयरफोर्स हो, नेवी हो, ssc हो या रेलवे हो, सभी के अंदर स्टैटिक पार्ट यहीं से बनता है। काफ़ी सारे एग्जाम को एनालाइज करने के बाद ये मैं आपको बता रहा हूँ, काफ़ी सारे एग्जाम्स को एनालाइज करने के बाद ये डिटेल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो आप अगर एयरफोर्स के लिए, नेवी के लिए, ssc के लिए या रेलवे के लिए gk जीएस पढ़ रहे हैं तो डिटेल में जितना पढ़ेंगे उतना अच्छा होगा, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को एक बार ज़रूर कर लीजिएगा। Clear? So that's all for today. I hope आप सभी को सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो भाई जाते जाते लाइक बटन ज़रूर दबा देना। That's all for today. Thank you everyone.